तो हेलो कैसी है माई YouTube फैमिली आई होब बहुत अच्छे होगे आप सब और मैं दुआ भी करता हूँ कि हर कोई खुश रहे और ऐसे ही मुझे प्यार करता रहे सपोर्ट करता रहे तो जी हाँ वीडियो पे आते हैं जिस वीडियो के लिए मैं बहुत ही जादा एक्साइटेड था फैनली आज वो वीडियो आ चुकी है जिस पे मैं आज रियक्शन देने वाला हूँ जी हाँ वीडियो का नाम है पांड्याज ब्लॉग एपिसोड फॉर इससे पहले का जितना भी एपिसोड है उन सब पे मैं रियक्शन दे चुका हूँ अलड़ी आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हो यह जो वीडियो है एपिसोड फॉर है यह काफी लॉंग टाइम के बाद आया है और मैं बहुत बेसबरी से इंतजार कर रहा था इस वीडियो का कि कब आएगी कब आएगी कब मैं देखूंगा कब आप लोगों को तक पहुँचाऊंगा तो मैं देखने जा रहा हूँ आप आप सब के साथ देखने जा रहा हूँ और मैं अपने आपको रोक नहीं बारा मैं अभी कुछ बाते नहीं कर पा रहा आप लोगों से मतलब इस वीडियो के बारे में बहुत सारी बाते करेंगे बट इस वीडियो को देखने के बात करेंगे अभी नहीं पहले वीडियो वर्दस्त होता है याग गाइस व्लोग आने में तोड़ा टाइम लग गया ना या सॉरी टाइम तो काफिसारा लग गया अभी आईपील के चकर में आईचीज ट्रॉफी निया पारी है व्लोग कहां से लाता है गाइस अचा गैस करो आज में काऊं अरे लंडन अपने माई भाई ने वेज़ा है कि अपने जित्ते प्लेयर से ना इन सब को सीधा लेकर माई भाई के फावाउस जाना है अरे तभी तो राने और जड्डू की तरह परफॉर्म करेंगे ना क्यों अरे अभी लंडन आया ना तो एक ओर चीज मता पड़ी अपना बिकेल है यहीं रिकेवरी ले रहा है तो मैंने सोचा ऑशे मिलता चलों मिलो के आजा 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 विकेल से हाय है ओ हाई जूक्टर्स का कहना यह अपना बिकेल अल्मूंस रिकवर हो चुका है इसली मिने इसकी दूसरे टांग भ बाइ जो इनका मतलब इनकी जो वीडियो होती है ना वो वीडियो इतनी अमेजिंग होती है कि आप एक सेकंड के लिए भी स्किप नहीं कर पा होगी इसी वजह से मैं काफी टाइम से मतलब वेट ही कर रहा था कि कब आएगी कब आएगी कब आएगी कब आएगी फाइनली यह आ चुकी है मैं आपने आपको रोक नहीं भी पा रहा इस चीज के लिए मुझे देखना ही है यह पूरा वीडियो क्योंकि मैं कंट्रोल नहीं कर पा रहा तो चलो फिर देखते है यार मैं यह बोलना चाहरा हूं कि आप लोग ना एक सेकंड के लिए भी स्कीप मत करना अगर स्कीप पांड बाइक भी नहीं होती है आप देखोगे तो खुद आपको समझ में आएगा बहुत मजा हैगा इंज्वाए करना इस वीडियो को पांड यार इसका बताने का ना उम लोग को पहले ही बोला था हम दूसरे देश में इंग्लिश कंडिशन है वेदर ओवर कास्ट है अच्छे से ध्यान नहीं दिया तो लंबा नहीं टिक पाएगा हो गया ना धंड आयार इसका बडापाउ ऑई तुड़ी होता है जो सब्सक्रापीちゃलस प्रीड़ा है । हम अंड वह यंदन वेद फरेंखgener ट्वीट कान था moi जिसके तवेटान है नहीं नहीं है इन देता है रोईद भाई, इतनी मुश्किल चे इंडिया में एक खुशी आई है, हमसे वो मच्छी नो, प्लीज बात्र सही कम से कम ये रिटार्मेंट की खुशी तो हमसे मच्छी नो, हाँ, प्लीज रोईद भाई, प्लीज लेट इड़ो, तो बोज असी फिट दूर बॉल आई ती उसको भी लेट इड़ो करना था ना, आवा का भरा रहते हैं आप जाके आई जंड पूरी मारते हैं एक बूसरे की गैस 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 कौन है अश्मीन अन्ना, वर्ल्ड का नंबर वन टेस्स बॉलर, जो टीम में नहीं था, पानी पिला रहा था, इंजर्ड होगा नहीं, एल है, एल है, तो फिर तो कोई बैन का पकोड़ा, बवासीर, बैन का पकोड़ा, बवासीर, भाई, हस हस के ना, मेरा ये दुखने लग जाता ह जब ये मैं एपिसोड देखता हूँ, मैं इसका पांडियास ब्लॉग का, तो अभी से दर्द होना स्टार हो गया है, और मैं फिर भी स्कीप नहीं करूँगा, मैं मुझे पूरा देखना है ये, बुद्धी होगा जो एंको टीम से बाहर रखेगा, एंट्रा, एले चेपोल अंतर नहीं वालूं पड़ा, क्यो लिया इसको, मैं भी आधिनम्टे से ही बुच रहा था, क्यो लिया मुझे, अच्या काश सा, दूप में घंने का रस बेच रहा था, यहा भी बुला लिया, ये ने आप टेंचन मा तो, ओमेश भाई, इंडिया में अभी भी गर्मी है, च मैं तो मिस्त्री हूँ, अधिक भाई, ये रोईद भाई के घर का काम चल रहा था, उधर में इटा पकड़ते वह इन्होंने देख लिया, इन्होंने आकर मुझे पूचा, बॉल पकड़ेगा, हाँ, पकड़ लूँगा, और फिर मैं इधर आ गया, और फिर मैं इधर आ गय रोईद भाई दो, मेरे को बैटिंग करनी है, ये भाई, तु ये कहे कर रहा है, अर आज भाई जो हिंसे नहीं हो रहा हो करने आया हूमे, रोईद भाई आपको ये टीम मना ली थी तो मेरे को ये ले लेते, आपको पता है नहीं कंगारू बस दो ही चीज़ों से डरते है, पंत की बैटिंग और विराट भाई की असलेजिंग, इस बार दोनों ही नहीं हूँ अरे पंत तु फिट नहीं था रे, रोईद भाई भाई फिटनेस की बात आप तो मत ही करो रोई भाई खुल भाई को इसे ले लेए नहीं है तु मेरे पास पांच IPL ट्रोफी है, गो फर कि अल्ड़े का यह आए कि आभवation भाई रहाँ खुल वुल भाई मैं मुंबै को थैंसे थड लाया ना, इंडिया को लेयाँ गांगा अरे इंडिया को थर्ड पलाई की जरूवत क्या है हम ओर्डे़ी से किंड पंप ए क्यों नहीं सोचते हो क्योंकि वो इनका सपना नहीं है क्यों रोहिद भाई और यह क्या मुंबाई चन नहीं लगा रखाए अपने यह आई-प्या की वज़े सिना हम सब का गेम खराब हुआ है हम प्लेयर्स नहीं दलाल बनके रह गए जिनके नाम पर बस प्रटक बिखते हैं चन नहीं जीत गया मुंबाई जीत गया अरे भारत तो हार रहा है ना रोहिद भाई अरे बाई जाये आपको कि कैप्टन अब भी आप ही हो लेकिन फिर भी लोग बोलते है कि एक था जो विकेट के पीचे से गेम बदल देता था नहीं मैंने बात किया मोटा भाई से वो बोले कि ICC में आप नहीं चलता हो सार ए मोटा भाई वो अभाई की बात कर रहा है आप ज्यादा में राज़ता है अभी गयो अभी गयो मारो IPN नुशेर गिल तेरे ले तो एक स्पेशल कॉल है मेरे पास रुक कोन है रुक ना भी बताता हूँ हाँ येले प्रणम पपाजी ए वेडिया ये सारे बैट के ग्रिप है ना मेने तेरे लिए निकाल के रखे तो जल्दी से इधर आ फिर में तरे को बताता हूँ है अरे लेकिन पपाजी वो चुप चूत या कुटला IPN में तो बहुत मार रहा था लेकिन इधर क्या हो अधर को अरे पपाजी ने आउट कर दिया वरना भी पक्का संचुरी मारता अरे चूत तो नाइटेट में नर्वस था नर्वस नाइटेट में नहीं मेरे जैसे पाजी नेक्स तेम बिलकुल नहीं हो अच्छा वो सब छोड़ रहे है तो बोल पैंसल बोल पैंसल पैंसल? तेरे शादी कैंसल देखना गाइज अपना गिल अगली बार पक्का संचुरी मारेगा एना? एक इल एक बार बोलना कड़वा आज नेनी मुझे बता क्या बोलो कि सब को दा है तुभाज है ठाड़ो? पहसो दा हो भुँचा तो नहीं यहरे रोइद भाई ना आपसे रश अपरे लाहन आपसे लिए पहसे अब शसा है कुए किए अब आपसे उमीद्ध है नहीं whe For so reminds me एक एकवारत पार डामाइ! नो युश नो ने स्पेशल सेक्युरिटी वेजिए थाकि आपने फ्लेयर्स इदो करना निकल जाी सब को भर्वादिया थारी में तो खातम करते हैं सारे मही लोग गाड़ी में अचुके और गाड़ी अचालाएगा अओ बास साब क्या खतर्रा कि स्टोरी बनाते हैं यार यह मतलब यार मैं इतने काफी टाइम से जो वेट कर रहा था ना वो मेरा वेट फाइनली आज खत्म हुआ अड जो इनका होता है धुए इनका बीडियो जो तुम हसे बिना रही नहीं सकते इस वयसे मैं वेट कर रहा था एक जो इमोशनल वाला सीन हुआ था कि हमारा मतलब इंडिया हर रहा है ना मंबई और चेन्नी क्या इंडिया हर रहा है है मतलब यह टू है और कुछ भी ओ यार इंडिया हर रहा है तो तकलीफ होगी नहीं देखो मुझे मैच में इतना इंटरस्ट नहीं है बट जब international match होता है ना इंडिया पाकिस्तान जिसका उसका भी जाएसा होता है कि उस दिन कुछ अच्छा नहीं लगता ऐसा होता है तो इस चीज का तो होना चाहिए कि जो कैप्टन हो हमारा वो इतना सॉलिड हो इतना ज्यादा पावर्फुल हो कि वो बंदे को देखके पहचान के और उसको ऐसा चूज करें कि इंडिया हारे ही ना यार इ यह दिखाना है कि हम किसी से कम नहीं है तो यह बार-बार स्टीज में में इस तरफ से फाइनली मैं ऐसे मतलब यह नहीं बोल रहा हूं कि छोड़ देना चाहिए कप्तानियों को धंके बंदे को कसे करेंजों किप्तान बनाना चाहिए इंडिया का है छोड़े इस ब्लॉका का क्या है न रोहित की जहन्ड मारी है इस मतलब हर बात पर रोहित की लेना हर बात पर रोहित की लेना ये बड़ा मतलब सॉलर्ड तरीका है एक इंडियन जो किरकेटर है हमारे उनको एक अच्छा मैसेज देने का समझाने का कि देखो तो भी है ये गलतियां करते हो. अगर वो देख रहे हो तो उनको समझ में आ रहा होगा कि हाँ, this is true story, कि हम ये गलतीया करते हैं, बट मुझे नहीं पता, कि यो लोग देखते हैं, नहीं देखते हैं, क्या है, क्या है, क्या नहीं है, बट उनको देखना चाहिए, इसमें सब से चीछी, ये सब को, सब की ली ज आती है ऐसा नहीं है कि एक बंदे को सबकी ली जाती है तो मुझे बहुत मज़ा आता है बहुत ज्यादा मतलब अगर तो आप रोते भी रहोगे ना आप सैड भी रहोगे ना तो यह ब्लॉक देख लोगे ना तो कहीं ना कहीं आपको एक अंदर से एक ऐसी फीलिंग आएगी क यहां फूढा सा फ्रेश हों कि इतना हसलोगे आप ने जॉँए कर लोगी कि आपको मज़ा जायागा तो मैंने इजुए किया फाइनली मेरा यह जो वेड था वो खतम हुआ and मैंने देख लिया फाइनली इस वीडियो को and मज़ा आ गया मुझे तो आप लोग मुझे ये बताना कि आप लोग कितना मज़ा आया comments करके बताना and आप लोग कौन से मतलब कौन-कौन इस पांडियास ब्लॉग का वेट कर रहा था हो भी मुझे comments करके बताना and अगर जिन्हों ने इसका पहले वाला पार्ट नहीं देखा है वो मेरे चैनल पर जाके देख सकता है और लेडी मैंने उस पर reaction दे रखा है आप लोग देख सकते हो and मेरी वीडियो में मतलब मेरी तरफ से अगर कोई problem आपको लगती है या कुछ add-on करना है या कुछ changes करनी है आगे आने वाले वीडियो में तो आप मुझे comments करके भी बता सकते हो आप मेरे Instagram पर मुझे message करके भी बता सकते हो Instagram का link आपको description में मिल जाएगा and मेरे Facebook page को भी जाते follow करो उसको भी share करो दोस्तों तक उसका video जो link है वो आपको description में मिल जाएगा तो thank you so much thank you for watching this video and ऐसे ही support करते रहो आपका support जो है वो मेरे लिए fuel का काम करता है मुझे motivate करता है तो please आप लोग ज्यादा स्यादा support करो ताकि मैं आप लोगों के लिए हर टाइम खड़ा रहूँ वीडियो बनाने के लिए and जैसे कुछ नहीं update आए मैं आप लोगों तक पहुचा सकूँ क्योंकि आप जो support करते हो मेरे लिए motivation का काम करता है तो ऐसे ही मुझे motivate करते रहो ताकि मैं आप लोगों के लिए अच्छे वीडियो बना सकूँ तो thank you so much thank you for watching my video and keep supporting and take care अपना भी ख्याल रखो और अपने आस बास के लोगों का भी ख्याल रखो and माहुल में पीस पैदा करो thank you so much bye बेक्या